अलकलाइन वॉटर से किडिनी में होनी वाले स्टोन को ठीक किया जा सकता है हाल ही में एक रिसर्च में इस बात का खुलासा हुआ है अलकलाइन वॉटर जिसे कभी कभी हाई पिएच वाला पानी भी कहा जाता है आजकल काफी ट्रेंड में है लगभग 7.5 pH वाले नॉर्मल पानी की तुलना में alkaline water का pH लेवल 8 से 10 के बीच होता है पर alkaline water में ऐसी क्या चीज़े होती हैं जिसे ये kidney stone को खत्म करने में कारगर होता है आई आज की वीडियो में चुआते हैं नमस्कार आप देख रहे हैं bold sky और मैं हूँ आप सभी के साथ kritika हाल के सालों में alkaline water का production बहुत बड़ा है देश-विदेश में ऐसे कई ख्रोप हैं जो alkaline water से जोड़े health benefits का दावा करते हैं इसे पीने से बहतर hydration और kidney की पत्री भी ठीक हो जाती है जिन लोगों का यूरिक एसिड बड़ा होता है उनकी kidney में stone होने का खत्रा बढ़ जाता है ऐसे में potassium citrate की गोलिया आमतोर पर बार बार लेने से आपको पत्री का खत्रा भी बढ़ जाता है हलागे कई मरीज regular तरीके से दवाई नहीं खाती हैं इसलिए alkaline water को stone को ठीक करने का best option माना चाता है The General of Urology में published एक report में इस बात का दावा किया गया है कि पत्री की रोग थाम के लिए alkaline water सबसे best है लकिन इसका बिल्कुल भी ये मतलब नहीं है कि आप doctor के बिना सलहा के इसको कभी भी ले ले 10 के pH लेवल पर किये गए observation में alkaline content केवल 0.1 milliequivalents प्रतिलीटर होता है जो शरीर को एक दिन में 100 में से 40 milliequivalents प्रतिलीटर आपको दे सकता है पर इसके opposite कुछ दूसरी चीजों में pH बढ़ाने की क्षमता होती है खास कर कुछ fruits और vegetables में MQ लेवल काफी जादा होता है लकिन अगर हम specifically संत्रे या दूसरे से खटे पदार्थों के बारे में बात करें जिसमें सेफ और सिफ 30 MQI ही होता है इसलिए आपकी body को मिलने वाला AMEQ पूरी तरह से नहीं मिल पाता इसलिए alkaline water ही best option है फलहार आज की इस वीडियो में इतना ही और भी ऐसी वीडियो को देखने के लिए आप जुड़ रही है बोल्ट स्काई के साथ तब तक के लिए नमस्कार